hello friends, मैं आयुषी आपके अपने YouTube channel the blogger with computer skills में आपका स्वागत करती हूँ। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं google slide के बारे में कि google slide होती क्या है और इसका यूज़ हम हमारे फ़ोन में कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जिस तरह से हम पावर पॉइंट का यूज़ कर कर प्रेजेंटेशन बनाते हैं, google slide का यूज़ कर कर भी हम प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। google slide में पावर पॉइंट के लगभग सारे फीचर्स अवेलेबल होते हैं। google slide की सबसे खास बात यह होती है कि इसमें हमें हमारी प्रेजेंटेशन को सेव करने की ज़रूरत नहीं होती है। google slide ऑटोमेटिकली प्रेजेंटेशन को सेव कर लेता है हमारी google ड्राइव में। सो चलिए अब जानते हैं कि हम google slide का यूज़ अपने फ़ोन में किस तरह से कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, उसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और वहाँ पर google slide एप्लीकेशन को सर्च कर उसे डाउनलोड कर अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। मेरे फ़ोन में google slide एप्लीकेशन पहले से इंस्टॉल है तो मैं उसे ओपन सो, मैंने अपने फ़ोन में google slide एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। तो फ्रेंड्स, जब हम google slide एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में ओपन करते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस हमें शो होता है, जिस तरह से google शीट या google डॉक में हमें दिखाई देता है। यहाँ पर आपको ऊपर एक सर्च बार दिखाई दे रहा है और नीचे एक प्लस आइकन दिखाई दे रहा है। जैसे ही हम इस प्लस आइकन पर क्लिक करते हैं तो हमें दो ऑप्शन शो होते हैं, choose template and new presentation का। जैसे ही हम फर्स्ट ऑप्शन चूज टेम्पलेट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर पहले से प्री डिफाइंड कुछ टेम्पलेट्स शो हो जाते हैं, जिनका यूज़ हम हमारी प्रेजेंटेशन के लिए कर सकते हैं और इस पर अपनी एडिटिंग कर सकते हैं। मान लीजिए हमने इस साइंस प्रोजेक्ट वाले टेम्पलेट को सिलेक्ट कर कर ओपन कर लिया, अभी यह ओपन हो रहा है। सो फ्रेंड्स, हमने इसे ओपन कर लिया है। नीचे यहाँ पर इस टेम्पलेट में जितनी भी स्लाइड्स है वो यहाँ पर हमें शो हो रही हैं कि वो स्लाइड्स हमें किस तरह से दिखाई देगी। यहाँ पर नीचे सारी स्लाइड्स इसकी हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। ऊपर भी आपको कुछ ऑप्शन शो हो रहे हैं, अंडू रीडू का ऑप्शन शो हो रहा है, एक प्ले बटन दिखाई दे रहा है। जैसे ही हम इस प्ले बटन पर क्लिक करते हैं तो हम इस टेम्पलेट का रिव्यू देख सकते हैं। तो हमने इस प्ले बटन पर क्लिक किया, प्रेजेंट ऑन दिस डिवाइस पर क्लिक करेंगे तो ये हमारी जो टेम्पलेट है यह प्रीव्यू मोड में ओपन होकर आ जाएगी। अब यहाँ पर हम इसे टैप कर सकते हैं या या फिर नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ से हम इसे आगे बढ़ाकर स्लाइड्स को देख सकते हैं कि ये हमारी जो टेम्पलेट है हमारी प्रेजेंटेशन में किस तरह से दिखाई देगा। कुछ इस तरह से हम इसका यहाँ पर प्रीव्यू कर सकते हैं और हम इसमें कहीं पर भी अपनी एडिटिंग कर सकते हैं। सो, कुछ इस तरह से हम टेम्पलेट का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा एक सेकेंड ऑप्शन और दिया हुआ है नीचे, वो है हमारा न्यू प्रेजेंटेशन का। अगर हम खुद की एडिटिंग से कोई प्रेजेंटेशन बनाना चाहते हैं तो वो भी हम यहाँ से कर सकते हैं। उसके लिए हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक टाइटल वाली स्लाइड ओपन होकर आ जाएगी, जैसे कि पावर पॉइंट में आती है। तो यहाँ पर हम अपनी प्रेजेंटेशन का टाइटल डाल सकते हैं। सो मान लीजिए मैंने इस पर क्लिक किया, जैसे ही हम डबल क्लिक करेंगे तो हमारा कीबोर्ड ओपन होकर आ जाएगा। हम यहाँ पर कुछ भी टाइप अप कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया thebwcs. तो जैसे ही हम डबल क्लिक करेंगे तो कीबोर्ड के साथ आपको कुछ फॉर्मेटिंग टूल्स भी दिखाई देंगे। नीचे आपको दिखाई दे रहा होगा जैसे कि बोल्ड का, अंडरलाइन का, कुछ इस तरह से बहुत सारे यहाँ पर हमें ऑप्शंस दिखाई दे देंगे। अगर हम इस टेक्स्ट को बोल्ड करना चाहते हैं तो इसे सिलेक्ट कर कर हम यहाँ से बोल्ड कर सकते हैं, इसमें अंडरलाइन दे सकते हैं, इसका कलर भी हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं कुछ इस तरह से। इसके अलावा अगर कोई हाईलाइट कलर देना चाहते हैं तो वो भी हम यहाँ से दे सकते हैं। यहाँ पर आपको कुछ अलाइनमेंट शो हो रहे हैं, आप यहाँ से इसका अलाइनमेंट भी सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर साइड में कुछ बुलेट्स दे रखे हैं। ऊपर की साइड हम देखें तो हमें फिर से दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। प्ले बटन के पास में हमें एक ए साइन दिखाई दे रहा है। जैसे ही मैं इस ए वाले बटन पर क्लिक करती हूँ तो यहाँ पर थ्री टैब्स दिखाई देते हैं हमें, टैग, टेक्स्ट, पैराग्राफ और शेप की। टेक्स्ट वाले टैब में अगर हम देखें तो टेक्स्ट की सारी फॉर्मेटिंग यहाँ पर हमें दिखाई दे रही है। यहाँ से भी हम बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन कर सकते हैं अपने टेक्स्ट को, उसका फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं, फ़ॉन्ट साइज़ हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अगर हम फ़ॉन्ट साइज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो इधर से इंक्रीज़ कर सकते हैं, इधर से डिक्रीज़ कर सकते हैं। यहाँ से हम टेक्स्ट कलर को चेंज कर सकते हैं, हाईलाइट कलर भी हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पैराग्राफ वाले टैब में जाते हैं तो इसमें हमें अलाइनमेंट के ऑप्शंस दिखाई दे जाते हैं, लेफ्ट, राइट, सेंटर और जस्टिफाई, फोर टाइप के अलाइनमेंट्स होते हैं। इनमें से आप जो भी अलाइनमेंट अपने टेक्स्ट को देना चाहते हैं वो आप यहाँ से दे सकते हैं। अगर आपने कोई लिस्ट बनाई है, आप नंबरिंग करना चाहते हैं तो हम यहाँ से वो भी दे सकते हैं। अगर बुलेट्स देना चाहते हैं तो वो भी हम यहाँ से दे सकते हैं। हमारी लाइंस के बीच की स्पेसिंग भी हम यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं कि हमारी लाइंस के बीच में स्पेसिंग कितनी रहेगी। सो कुछ इस तरह से हम ये फॉर्मेटिंग्स कर सकते हैं। हम चाहते हैं इस पूरे शेप की फॉर्मेटिंग, तो शेप वाले ऑप्शन पर चले जाएंगे। इस शेप में अगर हम कोई कलर फिल करना चाहते हैं तो फिल कलर से हम वो भी कर सकते हैं कुछ इस तरह से। अगर बॉर्डर कलर देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। बॉर्डर की विड्थ हम कितनी रखना चाहते हैं, किस टाइप की बॉर्डर चाहते हैं, वो भी हम यहाँ से कर सकते हैं। इस शेप में अगर हमें कोई शेडो रिफ्लेक्शन देना हो तो वो भी हम यहाँ से दे सकते हैं। तो कुछ इस तरह से ये फॉर्मेटिंग हम टेक्स्ट की कर सकते हैं। उसके ए के पास में आपको एक प्लस आइकन दिखाई दे रहा है। जैसे ही हम प्लस आइकन पर क्लिक करते हैं तो कुछ ऑप्शंस शो हो सक हो जाते हैं। अगर हम यहाँ पर कोई टेक्स्ट एंटर करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं यहाँ से। यहाँ पर इमेज का ऑप्शन भी दे रखा है। आप यहाँ पर जैसे अगर इमेज के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो फिर से दो ऑप्शन दे देंगे, दे देगा from photos and from camera. अगर आप अपनी फ़ोन गैलरी में से कोई फ़ोटो सिलेक्ट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं और डायरेक्ट कैमरे से लेकर भी आप यहाँ पर पिक्चर डाल सकते हैं। इसके अलावा कुछ शेप, लाइन, टेबल भी आप यहाँ पर बना सकते हैं। तो कुछ इस तरह से आप यहाँ से इंसर्ट कर सकते हैं। अगर हम सेकेंड स्लाइड इंसर्ट करना चाहते हैं तो आपको ये एक नीचे छोटा सा प्लस आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारी स्लाइड के टाइप हमें शो हो जाएंगे। जिस टाइप की हमें स्लाइड चाहिए हम उसका यूज़ यहाँ से कर सकते हैं। अगर हमें टाइटल स्लाइड चाहिए तो वो ले सकते हैं हम, सेक्शन हेडर वाली फाइल स्लाइड चाहिए तो वो भी हम ले सकते हैं, और अगर हम ब्लैंक स्लाइड चाहते हैं तो वो भी हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं कुछ इस तरह से। उसके बाद ये कमेंट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अगर हम यहाँ लास्ट में थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार का मेन्यू ओपन होकर आ जाता है। अगर हम हमारी प्रेजेंटेशन में कोई थीम डालना चाहते हैं तो इस चेंज थीम वाले ऑप्शन पर जाकर हम थीम भी चेंज कर सकते हैं। इसमें से हम किसी भी थीम को सिलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए हमने इस थीम को सिलेक्ट कर लिया तो ये हमारी थीम यहाँ पर आ जाएगी। तो कुछ इस तरह से हमारी स्लाइड से यहाँ पर शो हो जाएगी। हम जो भी यहाँ से थीम चाहे उसे सिलेक्ट कर सकते हैं कुछ इस तरह से। ये सारी थीम्स आप यहाँ पर चेंज कर कर देख सकते हैं। तो कुछ इस तरह से हम google slide का यूज़ कर कर भी अपनी प्रेजेंटेशन को बना सकते हैं। अब हम चाहते हैं इस प्रेजेंटेशन को किसी के साथ शेयर करना तो वो भी हम यहाँ से कर सकते हैं। सो उसके लिए इस थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद शेयर एंड एक्सपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर हम किसी को ईमेल के थ्रू भेजना चाहते हैं तो शेयर ऑप्शन से वो भी हम कर सकते हैं। इसकी कॉपी सेंड करना चाहते हैं तो सेंड कॉपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर हम इसे पावर पॉइंट के फॉर्मेट में सेंड करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। पीडीएफ के फॉर्मेट में चाहते हैं तो वो भी हम यहाँ से कर सकते हैं। मान लीजिए पीडीएफ के फॉर्मेट में चाहते हैं तो हमने इसे पीडीएफ पर क्लिक किया, देन ओके प्रेस करेंगे। जैसे ही ओके प्रेस करेंगे तो कुछ इस तरह के ऑप्शंस यहाँ पर शो हो जाएंगे। आप जिस भी तरह से इसे सेंड करना चाहते हैं यहाँ से कर सकते हैं। सो friends, आज की इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।